भारतिय विशुकप टीम में एक ही बदलाव की वैसे गुंजाइश है अनलेस कि वह रात को कोई ट्वीट आ गया हो और वह अनौंस हो गया हो सिंपल सी बात है अक्षर की जगा रवीचंद्रन अश्विन जो की इंजिरी रिप्लेस्मेंट है इसलिए टेक्निकली आपको कि अलग चल रही है कहानी वह बिलकुल अलगी टेंजेंट पर चल रहे हैं कि वहां लड़ाईयां हो रही है वह कह रहे हैं वह सेल्फिश है वह कहना मैं नीचे नीचे नी खिलूँगा रहे कर क्या रहे हो भाई अब तमीम इस नॉट पार दो बंगलेश वर्लकप सूपर ओवर में आप सभी का स्वागत है कैसे आप यहान बीच बीच में आपको जिंगूर की आवाज आएंगे क्योंकि मैं आ गया हूँ यह कुछ अलग से जगा है यह हॉलिडे मेरा होम समझे लो चार दिम के लिए हैं क्योंकि मिस्स के बर्दे पे तो मैं होने वाला नह सबसे पहले भारत की बात कर लेता हैं जो बदलाव है तो घुलिए कर सकते हैं तो जरूरी नहीं है कि आपको आछी डिसाइड करना कर डिसाइड करना आपको अँचिरी की रिप्लेस्मेंट इस अवेलिबल तिल वैनेवर खुनेट के बाद भी आ लाड़ी के साथ कि जैसी वो विश्वकप आने लगता है तो रवी चंदर नश्विन आ जाते हैं यह बिलकुल अधभुत बात है अव विश्वस्निय बात है क्योंकि जिस भी फॉर्माट के विश्वकप में आते हैं उससे पिछले एक साल में कहीं नहीं होते हैं इन फैक आक्चिनेन के विश्वकप के वो सफर रहे हैं पर he will be there अभी चंदर नाश्विन एक मात रॉफ्स पिनर के रूप में भारती दीम का हिससा बनेंगे अब यूब इःते हैं बारती अगोफ के यप लांट डॉसे कहानी है वो कहानी है तमीम इकबाल की तमीम इकबाल की साहर यार बंगलादेश की ओंड शाहांद की अढ़ चल्रही है फिर कप्तान है तक यार नीचे बैटिंग कर ले, वो कहता है, मैं नहीं करूँगा. तो वो कहते है, मतलब, क्या हो क्या रहा है यार? ओने सी दो बहुत सीने कहिला रही हैं, और जो पहले मुझे खबरे मिली थी, वो यह थी कि बहुत अच्छे दोस्त में हैं. अब तो गाना यात भार है, दोस्त दोस्त ना रहा तो ऐसा प्रतीत हो रहा है, तमीमिक भारु गह दी है, टाटा बाय वाय और वोस टीम का हिस्सा नहीं है, शाकिप क्या रहे है कि बन्दा रही। इवड़ा सेल्फिश है मैं नहीं कहतं हू हु שasyakim नेगा है तो वो उनका आपस में जो बावाल चल रहा है वो चल रहा है बही स्टोरी बन गई है अब डिस इस नॉट द वे यूट तो स्टार्ट पर बांगलदेश सच बात तो यह भी है कि 2025 के बाद तो शाकिब भी कह रहे है कि मैं सारे फॉर्माट को सब कुछ कह दूँगा बाई बाई टाटा तो भी हो सकता है I mean things are changing rapidly people are getting select नी हो रहे हैं फिर कुछ कह रहे हैं कि मैं तो मैं खेलूंगा इनी फॉर्माट and that's my third story नवीन उलहक पहले कुंटेट डीकॉक ने कहा था कि मुझे नहीं खेलना है मतब इस फॉर्माट में खेलूंगा इनी बस यह हो गया इसके बाद नहीं खेलूंगा क्योंकि मुझे अच्छे हैं लगता फॉर्माट है I have to prolong my career Interestingly enough ऐसा लग रहा है मुझे कि bilateral cricket तो वैसे एक तम नीचे की तरफ ही जा रही है मैं मेरे कहने से कुछ नहीं हो था honestly आपको लगता कि मैंने कहा इसली जा रही है कई बार लोग कॉमेंट सेक्शन में बोल देते हैं देखिजी जा रही है unfortunate कि मैच चल रहा होता है सौवर का तो यह तो चलो फिर भी इंडिया उस्टेलिया के मैच थे पर अगर अगर यह अफगानिस्तान नेदरलिंड का मैच होगा या फिर बांगलादेश श्रिलंका का मैच होगा विल सी कि कितने लोग देखते हैं आजकल तो सही नंबर भी आ जाता है कि कितने लोग लाइव वाच कर किया रहा हूं जो प्लेयर खेलना है वो कर रहे हैं कर रहे हैं और एक टेबल पर प्रपोजल भी है कि ODI क्रिकेट जो है बाइलाटरल सिरफ होई एक साल पहले हो हालंकि एक थेयरी वैसे फ्लोट यह भी हुई है कि हो सकता है बाइद टाइम 2027 का वलकप आए वो बंडे वलक ही गई है मैंने किया वन सगयन पर वी शेल फाइंड आउट है उसके बाद ही मेरी चौथी स्टोरी है वो है कि ट्राविस हेड तो है टीम का हिस्सा पर नहीं है ऐस्टनेगार रिकवर नहीं कर पाए मानस लाभूशन उनकी जगा टीम में आ गये है ऐसा लग रहा था कि एक को लगेगा चाहिए होगा उनकी तरफ नहीं गए अब मैक्सवेल की और जैंपा की लेग स्पिन इसके साथ जलने का फैसला किया है पर मानस लाभूशन मौके जहां-जहां मिले बहुत सारे रंस बनाए है और होता है इनको या तो हैड को चोट लगे या फिर हैड पे चोट फिर मौका मिला मौका मिला तो फिर रंस बनाए है इनका नाम का प्रणस बनाए है तो फिर मानस लाभूशन खागने इस गूइं टो बी इन दे वरल्ल कप स्कॉट तालिया विल्डन विल्डन अब मेरी पांचवी स्टोडी जो है वो है कि नेपाल और मंगोलिया एक मैच यह सब के हक के बक के मदर सब के पसीने चूट गए कि हो क्या रहा है टीम 273 रन से हारी है मतब 273 रन बहुत सारे रन होते 273 रन से हार गई यह इसाटली मैं निकालके रखा था ट्वीट बड़ा अच्छा था ट्वीट था एक्चली यह क्रिकेट आइसलें डे डू ब़ही फ़नी ट्वीट तो उन्हें ने का कि मंगोलिया 273 रन से नेपाल से हारी है हमारी गलती यह हो गई कि जो भारा पहला अंतराश्टी मैच था हमने स्विजजलेंड को हमने 215 रन से हाराया था तो उसके बाद से कभी भी कोई मैच नी जीते है आइसलें इस नाट वन a single international game since then तो कहरें चलो अच्छा है हार के साथ शुरुवात किया तो मंगोलिया जीतने की रहा पे जाएंगे पर the fact remains 273 रन से हारे है सबसे तेज शतक सबसे तेज अर्थ शतक सब कुछ एकी मैच बन गया है पर अंतराश्टी क्रिक्ट के दर्जा दिया गया इस मुकाबले को क्या ही हो रहा है मतलब T20 मैच में 300 से उपर रंस क्या कर रहे हो नौ बॉल पे 50 दिपिंदर सिंग है रही कुछाल माला क्या बात है चलो बड़े बंज़दार है last but not the least my last story is Pakistan's arrival in India पाकिस्तान का arrival हो चुका है जिसके अंदर हिदराबाद में तो भईया एक्दम red carpet किया था जिस तरीके से बहुत जनता उमर के आई है बहुत प्यार दिया है पाकिस्तान को तो बड़ी वह चर्चा चल रही थी कि भारत मतब नहीं रखेगा बहुत मुश्किल हो रही है वीज़ा में देज बला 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 I think X पर जो आप देखते हो ना उसका narrative को छोड़ दी में कहीं भी जाना हो पहले बोल गए दुश्मन मुल्क फिर कहते हैं कहीं पे भी जाना हो I mean ऐसे तो मत बोलो दुश्मन मुल्क में जाने हम क्रिकेट किलने जा रहे है ऐसा नहीं कहना चाहिए और बाकी जो हो रहा है वह तो खैर नहीं ही होना चाहिए पर क्योंकि ICC का इव पाकिस्तान मैंने तो हो सकता है टॉप फोर में पिक करना हूँ मैंने को क्योंकि I have a feeling that they'll do all right ऐसा मुझे लगता है I mean आप क्या लगता है आप यहां से कोशिश करूंगा इंटरनेट कनेक्ट करके किस तरीके से वीडियो अपलोड हो जाए क्योंकि अपलोड होगा उसके बा यहां थे एदवे प्रीजस्टे सेलिबरेशन तो मेरी अपना रही है अप्तों वीडियो बना रहा है मैं चलता हूं मैं घर बचाना जरूर है ता ठाठा बैबैबैबरिक अ